बाज़ार से बिस्किट लाकर तो आपने खूब खाए होंगे, अपने बच्चों को भी खिलाए होंगे और मिठाइयाँ ला के भी खाई होंगी, लेकिन मुझे यकीन है इससे ज़्यादा टेस्टी बिस्किट आपने आज तक खाए ही नहीं होंगे। ये बहुत ही आसान तरीके से बन जाते हैं और इन बिस्किट की ख़ास बात यह होती है कि आप इनको एक बार बना लो, पंद्रह बीस दिन ये कहीं भी जाने वाले नहीं हैं। किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लो और कोई गेस्ट वगैरह भी आए उनको भी आप सर्व करें तो बहुत ही बढ़िया लगते हैं, क्योंकि ये बिस्किट मावे से बनाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इन बिस्किट को बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, तो चलिए देख लेते हैं। तो हमने सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल ले ली है, फिर उसके ऊपर हमने एक छलनी रख ली है। हम यहाँ पर डालेंगे ढाई सौ ग्राम मैदा। अगर आप ये बिस्किट मैदा से नहीं बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर आधी मैदा और आधा आटा भी ले सकते हैं, जो गेहूं का आटा होता है। अब आप इन बिस्कुट को निखालिस यानी प्योर आटे में बनाओगे तो इनमें वो टेस्ट नहीं आता है जो आना चाहिए। तो इसलिए मैं आपको यही सजेस्ट करना चाहूँगी कि आप इन बिस्कुट को मावे से, सॉरी, मैदा से बनाएं। तो ये मैदा को हमने छान लिया। अब हम इसमें डालेंगे शक्कर। कुछ लोग चीनी को भी शक्कर बोलते हैं, लेकिन शक्कर शक्कर ही होती है, जिसको कच्चा मीठा बोला जाता है। फिर हम यहाँ पर डालेंगे तीन चार चम्मच के करीब कोकोनट बुरादा और थोड़े से डालेंगे हम यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ ओनली काजू। आप चाहे तो यहाँ पर बादाम पिस्ता वगैरह भी डाल सकते हो। अगर आप चाहते हो इसको कूट के डालना तो कूट के डालो। मैं ये जो छोटा कद्दूकस होता है उस पर इनको कस के डाल रही हूँ। इसके जो बारीक बारीक दाने आते हैं ना इन बिस्किट में, तो वो खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। तो मैंने काजू को जैसे हम अदरक वगैरह कसते हैं इस तरीके से मैंने इसको कस लिया है। और अब हम इसके बाद यहाँ पर लेंगे मावा। मावा सर्दियों में जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि थिक हो जाता है, एकदम टाइट सा हो जाता है, हार्ड सा। अब मावे को अगर हम इस तरह से बचूर के डालेंगे तो ये बिस्किट में डलिया सी बन सकती है, तो इसलिए मावे को भी आप सीधा कद्दूकस ही कर लें। कद्दूकस करने से मावा काफ़ी हमारा सॉफ्ट हो जाता है, आसानी से इसका डो बन जाएगा। तो चलिए मावा तो हमने यहाँ पर डाल लिया है इसमें। अब हम यहाँ पर डालेंगे एक चम्मच अजवाइन। अजवाइन से बिस्किट में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और फिर दो पिंच के यानी दो चुटकी के करीब हम यहाँ पर डालेंगे नमक। मीठे बिस्किट बना रहे हैं तो थोड़ा सा नमक डालना तो बनता ही है। फिर हम यहाँ पर डालेंगे पचास ग्राम घी, या फिर आप घी नहीं डालना चाहते हैं तो रिफाइंड डाल सकते हैं। पचास ग्राम के करीब आप यहाँ पर रिफाइंड डालें। फिर इसको अच्छे से मसल ले, जितने भी ये सामान है सबको अच्छे से मिला ले। ये देखिए अब मुठिया सी बनने लगी है, तो सारा सामान घी वगैरह इसमें अच्छे से मिल चुका है। अब हम क्या करेंगे, दूध लेंगे और इसका डो बनाना शुरू कर देंगे। तो थोड़ा थोड़ा सा दूध लेंगे और इसका अच्छा सा डो बनाएंगे। थोड़ा सा सॉफ्ट बनाएंगे, ज़्यादा थिक नहीं बनाएंगे, ज़्यादा लूज भी नहीं बनाएंगे। बस थोड़ा सा इसका हमें डो सॉफ्ट ही बनाना है ताकि आसानी से इसके बिस्किट बन सके।
तो अगर आप यहाँ पर दूध नहीं डालना चाहते हैं तो पानी का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। वैसे दूध का इस्तेमाल करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और देखिए इस तरह का डो बना के इसका तैयार कर लेना है। तो डो मैंने बना लिया है और ये देखिए काफ़ी सारा दूध बच भी गया है। बस जितना इसमें ज़रूरत थी मैंने इतना ही दूध ऐड किया है, ज़्यादा दूध नहीं डाला है यहाँ पर। तो अब हमें इसे साइड में नहीं छोड़ना है, यानी रेस्ट पे हमें डो को नहीं छोड़ना है, तुरंत इसके बिस्किट बनाने शुरू कर देने हैं। अगर हमने इसको साइड में छोड़ दिया तो इसमें ग्लूटन सा बन जाएगा, जो बिस्किट को थोड़ा सॉफ्ट बना देगा बाद में। तो साथ ही साथ ही इसके बिस्किट बनाने की तैयारी करते हैं। हल्का सा इसको आप चकले पे रख के या बोर्ड पे जिस चीज़ पे आप बिस्किट बना रहे हो उस पर थोड़ा सा एक बार फिर से मसल ले, फिर इसको इस तरह से रोल कर ले। अगर आप चाहते हो इसके बिस्किट दो बार में बनाना तो आप इसके दो पेड़े बना सकते हो। मैं यहाँ पर बोर्ड का इस्तेमाल कर रही हूँ तो एक ही बार में सारे बिस्किट बना लूँगी, थोड़ी सी टाइम की बचत होगी, जल्दी से काम हो जाएगा। तो इस तरह से इसको बेल लेना है, जैसे हम बाद की रोटी बनाते हैं ना, कुछ इस तरह से। तो इसे एक दो बार हमें ऐसे फोल्ड करना है, इससे इसके अंदर एक अच्छी सी लेयर बनेगी बिस्किट के अंदर। तो इस तरह से इसको फैला लेना है बेलन की हेल्प से, फिर इसको इस तरह से फोल्ड कर देना है इस तरह से। तो देखिए फिर से हम इसको इसी तरह से बेल लेंगे थोड़ा सा, फिर इसको फोल्ड कर देंगे। तो बस हमने दो तीन बार इसको इसी तरह से फोल्ड कर दिया है। अब हम यहाँ पर थोड़ा सा सूखा आटा या फिर मैदा डस्ट करेंगे इस पर और इसका एक बड़ा सा पराठा, जैसे मोटा पराठा बनाते हैं, बाद की रोटी बनाते हैं, इस तरह से कुछ इसको बेलना शुरू कर देंगे। जितना हो सके आप इतना बड़ा इसको बना सकते हैं। तो ये देखिए, तो जो इसकी किनारियाँ है वो फटती है, क्योंकि इसमें मोइन अच्छी खासी मात्रा में गया हुआ है, तो इसलिए इसकी किनारियाँ फटती है। तो कोई टेंशन नहीं है, ये हमारी बाद में काम आ जाएंगी। जितना आपसे बेल रहा है आप इसको बेल लें। ये देखिए, आपको इसकी थिकनेस एकदम बाद की रोटी जितनी मोटी रखनी है। तो ये बाद की रोटी जितनी काफ़ी बड़ी एक रोटी सी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इसमें बिस्किट काटेंगे। जैसे कुकीज़ कटर आते हैं, ये कि ये गोलाकार का होता है और ये स्टार आकार का है। तो जैसे भी आपको पसंद हो इस तरह का बिस्किट काट ले। अगर आपके पास कुकीज़ कटर नहीं है तो जैसे हमारे पास बहुत सारी किचन में डब्बे वगैरह होती है, छोटी गिलासें वगैरह होती है, आप उससे भी ये बिस्किट कट कर सकते हो। ये देखिए, मैं आपको इसकी मोटाई दिखा रही हूँ। तो इसकी मोटाई इतनी है जितनी हमारी जैसे बाद की रोटी होती है, या फिर आधा इंच से भी आधा, इतनी मोटाई है इसकी। ज़्यादा मोटे ना रखें, नहीं तो फिर ये अंदर तक जाके सिकेंगे नहीं। फिर दूसरा, जब ये घी तेल के अंदर जाएंगे तो ऑटोमेटिक ही डबल हो जाते हैं, मोटे हो जाते हैं। तो थोड़ा सा इनको बारीक ही रखें। और ये बहुत ही ईजी से उतरते भी जा रहे हैं, देख पा रहे होंगे आप। ये देखिए, जैसे मैं इसमें कट कर रही हूँ, साथ के साथ भी कुकीज़ कटर में आ रहे हैं और मैं साथ के साथ उन्हें प्लेट में उतार रही हूँ। तो बहुत ही आसानी से उतरते जा रही है, कटिंग तो उनकी बहुत ही आसान हो रही है। ये देखिए, तो मैंने एक बार के सारे बिस्किट प्लेट में उतार लिए हैं। अब ये जो डो बचा है इसको इकट्ठा कर लेते हैं, इसके दोबारा से हम बिस्किट बना लेंगे। थोड़ा सा इसको इस तरह से मसलेंगे और फिर से इसको बेलेंगे और जो है बिस्किट बनाएंगे। तो चलिए, एक बार का जो है क्या बोलते हैं घान या बैच हमारा तैयार हो चुका है। तो हम इन बिस्किट को घी में बना रहे हैं। तो मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है यहाँ पर।
और इसमें घी डाल रही हूँ। अगर आप घी में नहीं बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर रिफाइंड का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हाँ, सरसों का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, सरसों के तेल का इस्तेमाल रिफाइंड में बनाएं या फिर घी में बनाएं। अब हमें इसे ज़्यादा गर्म तो नहीं करना है, बस घी हमारा पिघल जाए जब तक हमें वेट करना है। तो जैसे ही हमारा घी पिघल जाएगा, ठंडा ही बोल सकते हो आप इसको, हल्का सा ही यहाँ पर ये नीवा ऐसा हुआ है, हल्का सा ही गर्म हुआ है, तुरंत हमें यहाँ पर बिस्किट डाल देने हैं। बिल्कुल ठंडे घी में भी आप ये बिस्किट डाल सकते हैं। जब धीरे धीरे गर्म होना शुरू होगा, बिस्किट हमारे नीचे सिकने शुरू हो जाएंगे तो अंदर तक जाकर बहुत ही अच्छा खस्ता से सिकते आएंगे एक बार में। तो ये देखिए, जितने एक बार के बैच में कढ़ाई में बिस्किट जाने थे मैंने इतने डाल दिए हैं। फिर इनको थोड़ा सा जब ये सिक कर ऊपर आ जाएंगे, इसको दो तीन बार चला देंगे और चलाने के बाद इनको पलटते भी रहेंगे, साथ साथ देखते भी रहेंगे कि कहीं एक तरफ से कच्चे ना रह जाए। तो इस तरह से अलटते पलटते हुए इनको सेक लेंगे। एक बार का बैच सीखने में लगभग में आपकी लग जाएगी छः से सात मिनट लो टू मीडियम फ्लेम पर। स्टार्टिंग में आप फ्लेम को एकदम लो रखें और जब ये सीखने लगे तब आप फ्लेम को हल्का सा हल्का सा मीडियम से भी कम यानी लो टू मीडियम कर दें। तो ये देखिए एकदम इनका कलर गोल्डन ब्राउन कलर का हो चुका है। तो बिस्किट हमारे सिक कर तैयार हो चुके हैं, ये देखिए। और जब ये ठंडे हो जाते हैं, ठंडे होने के बाद भी काफ़ी देर तक सिकते रहते हैं क्योंकि गरम गरम घी के अंदर से निकले हैं तो घी गर्म रहता है तो धीरे धीरे इनको सेकता रहता है और ये खस्ता भी बनते रहते हैं, इनका कलर भी काफ़ी चेंज हो जाता है ठंडा होने के बाद। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया खस्ता स्वीट मावे वाले बिस्किट हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। यकीनन आप बाज़ार से मिठाइयाँ वगैरह ला के खाते हो, इन बिस्किट को बना के देखिए, आपको एकदम बाज़ार वाली मिठाई की याद आ जाएगी, उससे भी ज़्यादा टेस्टी। और आप चाहते हो इन बिस्किट को चीनी की चाशनी में चला लेते हैं, जैसे घुमा लेते हैं, इस तरह से भी आप कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना।